हेलो दोस्तों दोस्तों आज की इस वीडियो में हम अनबॉक्सिंग करने वाले हैं एक बहुत ही ज़्यादा मज़ेदार हेलीकॉप्टर की, जो कि है एक बिग साइज़ का हेलीकॉप्टर। जैसा कि आप देख सकते हैं ये है एल एच तेरह ज़ीरो वन। तो यहाँ आज इसी की हम अनबॉक्सिंग करने वाले हैं। और बाकी दोस्तों आपको ये बता देता हूँ कि इसका बॉक्स जो है वो बहुत बड़ा है, यानी आप अंदाज़ा लगा सकते हैं 110 सेंटीमीटर का इसका बॉक्स है। और बाकी जो हेलीकॉप्टर है हमारा वो है 86 सेंटीमीटर का, यानी लगभग 34 से 35 इंच का हमारा हेलीकॉप्टर है। तो यहाँ पर आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि ये कितना बड़ा हेलीकॉप्टर है। तो चलिए दोस्तों फ़िलहाल इसकी अनबॉक्सिंग कर लेते हैं। तो जैसे कि आप देख सकते हैं हमारा जो बॉक्स है वो मेन बॉक्स के अंदर से बाहर आ चुका है और यहाँ पर मिलता है हमें एक मैनुअल, जिसमें हमें रिमोट के फंक्शन के बारे में, हेलीकॉप्टर को कैसे फ्लाई करते हैं, पूरी अच्छी तरीके से बताया गया है। तो यहाँ पर मैं आपको दिखा देता हूँ मेन चीज़ जो कि है रिमोट के फंक्शन। जैसे कि आप देख सकते हैं अच्छी तरह से बताया गया है कि कौन सी की क्या काम करती है। तो चलिए अभी इस मैनुअल को हम साइड में रख देते हैं, बाकी चीज़ें मैं आपको आगे वीडियो में बताऊंगा। तो दोस्तों अभी हम सभी चीज़ों को बॉक्स से एक एक करके बाहर निकाल लेते हैं। जैसे कि आप देख सकते हैं यहाँ पर एक पैकेट है, इसे निकाल लेते हैं और साथ में है एक चार्जर। तो यहाँ पर जो ये चार्जर है ये मैं आपको दिखा देता हूँ। जैसे कि आप देख सकते हैं ये 7.4 वोल्ट 600 मिली एम्पियर का चार्जर है, जो कि हमारे हेलीकॉप्टर को चार्ज करता है। बाकी इस पैकेट के अंदर क्या है वो मैं आपको दिखा देता हूँ। तो यहाँ पर इस पैकेट के अंदर हमें प्रोपेलर दिखाई दे रही हैं, जो कि एक्स्ट्रा है और हमारे हेलीकॉप्टर में पहले से ही लगी हुई हैं। तो यहाँ आप देख सकते हैं कि इनका साइज़ कितना बड़ा है और ये बहुत ही बड़ी साइज़ की प्रोपेलर है। तो देख सकते हैं काफ़ी ज़्यादा बड़ी हैं। तो अभी चलिए हम इन्हें नीचे रख देते हैं और पैकेट के अंदर और जो चीज़ें हैं वो हमें मिलती हैं एक स्क्रू ड्राइवर और एक बैक साइड की प्रोपेलर। तो बैक साइड की प्रोपेलर का साइज़ भी आप देख सकते हैं काफ़ी ज़्यादा बड़ा है। तो चलिए अभी इन सभी चीज़ों को हम नीचे रख देते हैं और यहाँ पर हम अपने रिमोट को बॉक्स से बाहर निकाल लेते हैं। तो जैसे कि आप देख सकते हैं हमारा रिमोट बाहर आ चुका है और यहाँ पर दोस्तों हमारे रिमोट में हमें दो जॉयस्टिक मिलती हैं। फर्स्ट जॉयस्टिक से आप हेलीकॉप्टर को अप एंड डाउन कर सकते हैं, बाकी सेकंड वाली से आप left right forward and backward कर सकते हैं। और इसी के नीचे आपको लाइटिंग के लिए बटन मिलता है और उसके ऊपर आपको लेफ्ट रिम और राइट रिम मिलता है और यहाँ पर है स्पीड बटन। और ऊपर की साइड में आप देखेंगे तो एक मिलता है एंटीना, जो कि आपकी रिमोट की रेंज को बहुत ज़्यादा एक्सटेंड कर देता है। तो अगर ये आपका इसमें लगा हुआ नहीं आता है तो आपको इसे ज़रूर से लगा लेना है, जो कि आपकी रिमोट की रेंज को बहुत ज़्यादा बढ़ा देता है। यानी आपको इस रिमोट की रेंज एंटीना लगाने के बाद कम से कम 100 से 150 मीटर की ईजिली मिल जाती है, जो कि बहुत ही बढ़िया रेंज है। तो चलिए अभी हम इसे बॉक्स से बाहर निकाल लेते हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं इसका साइज़ कितना बड़ा है। शायद आपको कैमरे में इतना बड़ा ना लग रहा हो, लेकिन दोस्तों वाकई में इसका साइज़ बहुत बड़ा है।
दोस्तों इसकी क्वालिटी की बात करें तो क्वालिटी बहुत ही बढ़िया है। जैसे कि आप लैंडिंग गियर देख सकते हैं, बहुत ही ज़्यादा फ्लेक्सिबल प्लास्टिक से बने हुए हैं जो कि टूटने वाले नहीं हैं। और यहाँ पर आप देख सकते हैं ये रेड कलर का जो है ये है इसका ऑन ऑफ का बटन, इससे आप रिमोट को ऑन या ऑफ कर सकते हैं। बाकी प्रोपेलर की क्वालिटी तो आप देख सकते हैं दोस्तों, प्रोपेलर की क्वालिटी ज़बरदस्त है। और यहाँ बैलेंस बार की क्वालिटी आप देख सकते हैं बिल्कुल फ्लेक्सिबल है, टूटने वाला नहीं है। और आपको चारों तरफ से मैं दिखा देता हूँ तो सामने की साइड में देख सकते हैं एक एलईडी लाइट लगी हुई है। बाकी साइड में भी इसमें लाइटिंग बहुत ही ज़बरदस्त की गई है। तो दोस्तों यहाँ पर ये जो हमारा हेलीकॉप्टर है ये 3.5 Channel में आता है, जिसकी वजह से इसका जो बैक साइड का मोटर है वो वर्क करता है। बिल्कुल रियल मोटर लगाया हुआ है जो कि आपके हेलीकॉप्टर को backward एंड forward करने के लिए यूज़ होता है। तो जैसे कि मैंने आपको पीछे की प्रोपेलर के बारे में बता दिया है, तो चलिए अब चलते हैं हम हेलीकॉप्टर के नीचे की साइड में। तो यहाँ पर दोस्तों नीचे की साइड में आपको कुछ केबल्स मिलती हैं, जैसे कि आप देख सकते हैं यहाँ पर फर्स्ट केबल वाइट कलर की है जो कि इसकी चार्जिंग केबल है। तो यहाँ पर आपको सिंपली अगर चार्ज करना है हेलीकॉप्टर को तो अपना चार्जर लेना है जो कि आपको हेलीकॉप्टर के साथ ही मिलता है, और कुछ इस तरीके से यहाँ पर इसे कनेक्ट कर देना है। जैसे कि देख सकते हैं मैं कनेक्ट कर रहा हूँ, आपको भी ऐसे ही कनेक्ट कर देना है। और सिंपली यहाँ पर इस चार्जर में ग्रीन और रेड कलर की लाइट जलती है जो कि इंडिकेट करती है कि आपका जो हेलीकॉप्टर है वो फुल चार्ज हो चुका है। तो उसके बाद आपको चार्जर इसमें से हटा लेना है। दोस्तों इसका जो Charging time है कम से कम एक से डेढ़ घंटा इसे चार्ज होने में लग जाता है। तो बाकी दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हैं ये इसकी प्रोपेलर्स हैं जो कि आप हेलीकॉप्टर की प्रोपेलर डैमेज होने के बाद इन एक्स्ट्रा प्रोपेलर्स का यूज़ कर सकते हैं। और चलिए हम अपने रिमोट में battery डाल लेते हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं हमारे रिमोट में छः बैटरियाँ डलती हैं, लेकिन दोस्तों ये आपको हेलीकॉप्टर के साथ नहीं मिलेगी, ये आपको परचेज़ करनी पड़ेंगी तभी आप इसमें डाल सकते हैं। चार्जेबल या नॉन चार्जेबल जो आपका मन करे आप डाल सकते हैं। एक बार डालने पे कम से कम छः से सात महीने ईजिली चल जाएंगी। तो यहाँ पर हमारी बैटरियाँ डल चुकी हैं, तो चलिए रिमोट ऑन करके देख लेते हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं रेड कलर की इंडिकेटर लाइट जल रही है। तो फिलहाल मैं इसे ऑफ कर देता हूँ। सबसे पहले हम क्या करते हैं, आपको हेलीकॉप्टर के नीचे जाना होगा जहाँ पर वाइट वाली केबल थी, उसी के साथ आपको दो केबल और मिलेंगी जो कि ब्लैक कलर की होंगी, उन्हें आपस में कनेक्ट कर देना होगा। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं हमने दोनों ब्लैक वाली केबल्स को आपस में कनेक्ट कर दिया है। अब हम जैसे ही हेलीकॉप्टर को ऑन करेंगे तो हमारे हेलीकॉप्टर की सारी लाइटें जल जाएंगी। तो यहाँ पर दोस्तों आप इस हेलीकॉप्टर को रात में बहुत अच्छे से फ्लाई कर सकते हैं क्योंकि इसमें लाइटिंग बहुत ही ज़बरदस्त की गई है, रात में ये बहुत अच्छा चमकता है। तो जैसे कि आप देख सकते हैं हमने रिमोट को ऑन कर लिया है और फर्स्ट वाली जॉयस्टिक को एक बार ऊपर और नीचे कर लिया है। तो उसके बाद जैसे ही आप फर्स्ट वाली जॉयस्टिक को थोड़ा सा ऊपर करेंगे तो आपका हेलीकॉप्टर स्टार्ट हो जाएगा।
तो चलिए दोस्तों, अभी हम इसकी फ्लाइंग टेस्टिंग करते हैं और देखते हैं कैसा फ्लाई करता है। तो जैसे कि दोस्तों आप देख सकते हैं हम ग्राउंड में आ चुके हैं और हमने अपने हेलीकॉप्टर को टेक ऑफ कर लिया है। बाकी तो दोस्तों आप इसकी फ्लाइंग देख ही सकते हैं, बहुत ही ज़्यादा कमाल की इसकी फ्लाइंग है और बहुत ही ज़्यादा स्टेबल ये फ्लाई करता है। तो जैसे कि आप देख सकते हैं कि कितना अच्छी तरीके से ये फ्लाई कर पा रहा है। यहाँ पर दोस्तों ये जो हेलीकॉप्टर है ये जायरोस्कोप के साथ आता है और ये 3.5 Channel है, इस वजह से आप इसे backward, forward, left, right move कर सकते हैं। तो जैसे कि आप देख सकते हैं और एक जगह पे भी इसे इजीली फ्लाई कर सकते हैं। तो यहाँ forward के लिए आपकी बैक साइड की प्रोपेलर काम करती है और backward के लिए भी। तो दोस्तों यहाँ पर एक चीज़ मैं आपको बता देता हूँ, जब आप इसे फ्लाई करें तो आप एक चीज़ का ध्यान रखें कि आपके हेलीकॉप्टर के पास में कोई छोटा बच्चा ना हो, क्योंकि इसकी ब्लेड बहुत तेज़ घूमती है, उनको चोट लग सकती है। और यहाँ पर मैं आपको एक चीज़ और बता देता हूँ कि आप इसे ज़्यादा तेज़ हवा में फ्लाई मत कीजिएगा, नहीं तो आपसे ये दूर चला जाएगा और गिर सकता है। वैसे ये काफ़ी ज़्यादा पावरफुल हेलीकॉप्टर है। तो बात कर लेते हैं इसकी चार्जिंग वगैरह की। तो यहाँ पर मैं आपको बता देता हूँ कि ये 7.4 वोल्ट 1300 एम एच की battery के साथ आता है, जो कि चार्जिंग होने में कम से कम एक से डेढ़ घंटा ले लेती है। उसके बाद आप इसे कम से कम आठ मिनट फ्लाई कर सकते हैं। तो दोस्तों इसका फ्लाई टाइम थोड़ा कम है, लेकिन आपको फ़्लिपकार्ट पे अलग से 500-600 रुपये की अलग battery मिल जाएंगी, जिसे आप बनाकर इसके अंदर लगा सकते हैं, जो कि 4500 एम एच की होंगी। उसके बाद आप इसे 20 से 25 मिनट लगातार फ्लाई कर सकते हैं। तो यहाँ पर आपको ऑप्शन मिल जाता है। तो उसके बाद ये बहुत ही कमाल का हेलीकॉप्टर हो जाता है। दोस्तों बात करें इसकी रिमोट कंट्रोल रेंज की, तो जैसा कि मैंने आपको बताया ही था कि इसके रिमोट में एक एंटीना होता है, तो आपको उस एंटीने को लगा के रखना है, क्योंकि दोस्तों उसी को लगाने के बाद आपके रिमोट की रेंज एक्सटेंड होती है। तो अगर आप उसे नहीं लगाएंगे तो आपको ज़्यादा रेंज नहीं मिलेगी, लेकिन अगर आप उसे लगा लेते हैं तो आपको कम से कम 100 से 150 मीटर की रेंज इजीली मिल जाती है। तो दोस्तों बात करें टोटल, तो आपको इस हेलीकॉप्टर में रेंज की कोई भी दिक्कत नहीं आने वाली है। तो चलिए दोस्तों बात कर लेते हैं इसकी साइज़ की। तो यहाँ पर दोस्तों मैं आपको बता देता हूँ, इसका जो बॉक्स है, इसका बॉक्स आपको 110 सेंटीमीटर का मिलता है। और इस हेलीकॉप्टर का जो साइज़ है, बॉक्स के अंदर से जब आप हेलीकॉप्टर को बाहर निकालेंगे तो हेलीकॉप्टर का जो साइज़ है वो आपको 86 सेंटीमीटर का मिलता है, यानी 34 से 35 इंच का आपको हेलीकॉप्टर ये मिलता है। तो दोस्तों 34 से 35 इंच का हेलीकॉप्टर बहुत बड़ा होता है। शायद आपको कैमरे में ये उतना बड़ा ना लग रहा हो, लेकिन दोस्तों इसका साइज़ वाकई में ही बहुत बड़ा है। दोस्तों अगर नॉर्मल हेलीकॉप्टर की बात करें जो कि इजीली फ़्लिपकार्ट अमेज़ोन पे मिलते हैं तेरह सौ रुपये या हज़ार रुपये की रेंज में, वो आपको कम से कम चार से पाँच इंच के ही होते हैं। तो आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि इसका साइज़ उनसे कितना बड़ा है।
तो चलिए दोस्तों बात करते हैं कि इसमें क्या-क्या प्रॉब्लम्स हैं। तो यहाँ पर दोस्तों मैं आपको एक चीज़ बता देता हूँ कि इसमें पहली प्रॉब्लम है, ज़्यादा तेज़ हवा में आप इसे फ्लाई नहीं कर सकते हैं। अगर ग्राउंड में ज़्यादा हवा चल रही होगी तो आप इसे बिल्कुल भी फ्लाई मत कीजिएगा, क्योंकि उस समय आप इसे गिरा सकते हैं और ये टूट सकता है। तो अगर हवा धीमी धीमी चल रही है तब आप इसे सेकंड स्पीड मोड में चला सकते हैं। यहाँ पर दोस्तों आपको इसमें दो स्पीड मोड मिलते हैं। फर्स्ट स्पीड मोड में ये स्लो स्लो आगे की साइड में चलता है, लेकिन सेकंड स्पीड मोड में ये थोड़ा फास्ट हो जाता है, जिसकी वजह से हवा में भी थोड़ी बहुत हवा में ये फ्लाई हो जाता है। लेकिन हवा तेज़ है तो बिल्कुल फ्लाई मत कीजिएगा, उसमें आप इसे तोड़ सकते हैं। तो यहाँ पर दोस्तों इस हेलीकॉप्टर में दूसरी प्रॉब्लम है इसकी battery. तो यहाँ पर चार्जिंग होने में ये काफ़ी ज़्यादा टाइम लेता है, उसके बाद फ्लाइट टाइम इतना अच्छा नहीं देता है, केवल सात से आठ मिनट का ये फ्लाइट टाइम देता है। लेकिन दोस्तों इसमें आपको एक ऑप्शन मिल जाता है, अलग से आप battery परचेज़ कर सकते हैं फ्लिपकार्ट या अमेज़ोन किसी से भी, या आपके पास ही की शॉप पे मिलती हो तो ज़्यादा बेटर है, क्योंकि वहाँ से काफ़ी सस्ते में मिल जाती है। तो यहाँ पर इसकी दो battery आप चेंज कर सकते हैं, जैसे कि तेरह सौ एम एच की है तो आप इसमें पैंतालीस सौ एम एच की battery लगा सकते हैं, जो कि आपको कम से कम बीस से पच्चीस मिनट का फ्लाइट टाइम इजीली दे देंगी। तो दोस्तों यहाँ ग्राउंड में बहुत ज़्यादा हवा चल रही थी, इस वजह से मैं इसे इतने अच्छे से फ्लाई नहीं कर पाया हूँ। आप सामने पेड़ों को देख सकते हैं। दोस्तों पूरी वीडियो देखने के बाद अगर आप इसे ख़रीदना चाहते हैं तो ख़रीद सकते हैं। अगर मेरे से पूछेंगे कि मैं इसे ख़रीदूं या नहीं, तो मैं इसे आपको ख़रीदने की बिल्कुल भी सलाह नहीं दूंगा, क्योंकि दोस्तों सात हज़ार रुपये में ये काफ़ी महंगा है। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक कर देना, शेयर कर देना। तो thanks for watching दोस्तों, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।